हेलो दोस्तों, कैसे उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे होंगे और अपने घर पे होंगे, सेफ होंगे, सुरक्षित होंगे। आज हम मैथ्स का टॉपिक पढ़ने वाले हैं सर्किल यानी कि वृत्त। ये क्या आपको एक डायग्राम दिखाई दे रहा है या क्या ये क्या है एक सर्किल? सर्किल सर्किल की डेफिनेशन क्या होती है? एक बिंदु के बिंदुपथ को, एक बिंदु के बिंदुपथ को ही वृत्त कहते हैं। यानी कि ये बिंदु है, इसका बिंदुपथ है ये क्या है? Point, locus of a point, एक बिंदु का बिंदुपथ। और ये वृत्त का क्या है? सेंटर। और ये अंदर जो लाइनें दिखाई दे रही हैं आपको, ये क्या है? वृत्त की जीवा। एक वृत्त के अंदर इनफाइनाइट यानी कि अनंत जीवाएँ खींची जा सकती हैं। और वृत्त की एक ऐसी जीवा जो वृत्त के सेंटर से होकर गुजरे, वृत्त का व्यास कहलाती है। ये सबसे बड़ी और सबसे बड़ी जीवा ही वही होती है, वृत्त का व्यास वृत्त की सबसे बड़ी जीवा होती है। ये बात हमेशा याद रखना, ये काफ़ी बार कॉम्पिटिशन एग्जाम में पूछी जा चुकी है कि वृत्त की सबसे बड़ी जीवा ही वृत्त का व्यास कहलाती है या डायामीटर कहलाती है। तो वृत्त की सबसे बड़ी जीवा क्या होती है? वृत्त का व्यास। और वृत्त के सेंटर से परिधि के बीच की दूरी, यानी कि वृत्त के सेंटर से परिधि, परिधि यानी कि circumference, ये बाहर वाली ये बाउंड्री है ना इसकी, इसको circumference या परिधि बोलते हैं। तो इसके सेंटर से परिधि के जो बीच की डिस्टेंस है, जो बीच की दूरी है, इसको रेडियस बोलते हैं, यानी कि त्रिज्या। ये क्या है? त्रिज्या आर, जिसको आर से डिनोट डिनोट करते हैं। आर बराबर मैंने ले लिया 21 centimetre, R is equal to 21 centimetre, 21 centimetre. तो हम वृत्त का क्षेत्रफल निकालेंगे। वृत्त के क्षेत्रफल का फॉर्मूला होता है पाई आर स्क्वायर. क्या होता है? पाई आर स्क्वायर. और पाई की वैल्यू बाईस बटा सात होती है। पाई की वैल्यू बाईस बटा सात क्यों होती है? ये वृत्त का व्यास और वृत्त के परिधि का क्या होता है? अनुपात। वृत्त की परिधि और वृत्त के व्यास का अनुपात होता है। और इसके लिए मैंने एक वीडियो पहले से बना रखा है कि पाई की वैल्यू बाईस बटा सात क्यों होती है, वो वीडियो एक बार जाकर जरूर देखें। तो ये क्या है? बाईस बटा सात इंटू आर स्क्वेयर, यानी कि आर इंटू आर, इक्कीस गुणा इक्कीस। तो इसको कैंसिल आउट कर देंगे, सात एकम सात, सात या इक्कीस, इक्कीस तिया तिरसठ गुणा बाईस। इसका आंसर क्या बनेगा? बाईस तिया छियासठ। और हमेशा याद रखना, एरिया के जो हम यूनिट लगाते हैं वो क्या होगी? एरिया हमेशा सेंटीमीटर स्क्वायर या मीटर स्क्वायर या हमेशा स्क्वायर में मिलेगा आपको, कोई भी किसी का भी एरिया हो, ये चीज़ याद रखना हमेशा। तो ये क्या हो गया? वृत्त का क्षेत्रफल, एरिया ऑफ द सर्किल. अब हम पढ़ेंगे circumference of the circle. Circumference of the circle यानी कि ऑफ द सर्किल यानी कि वृत्त की परिधि, वृत्त की परिधि।
परिधि क्या होती है? टू पाई आर. परिधि का फॉर्मूला क्या होता है? Two pi r. Two into pi की वैल्यू बाईस बटा सात इंटू आर, आर यानी कि ट्वेंटी वन सेंटीमीटर। इसको कैंसिल आउट करें, सात तिया इक्कीस, बाईस तिया छियासठ इंटू दो, छियासठ दूनी एक सौ बत्तीस सेंटीमीटर। एक सौ बत्तीस सेंटीमीटर क्या आ गई वृत्त की परिधि। तो उम्मीद करता हूँ आप अच्छे सर्किल को अच्छे से समझ गए होंगे। एक बार मैं इसको रिपीट कर देता हूँ। क्या ये एक आपको सर्किल दिखाई दे रहा है, इसके अंदर जो बीच में जो पॉइंट है इसको सेंटर बोलते हैं, केंद्र of the circle, centre of the circle. ये सर्किल का क्या है? केंद्र। और केंद्र और circumference यानी कि परिधि के बीच की दूरी होती है जो होती है रेडियस, इसको बोलते हैं रेडियस, ये वाली दूरी को। और हमेशा याद रखना रेडियस इज इक्वल्स टू होता है डायामीटर अपॉन टू, मतलब जो रेडियस होती है वो व्यास की आधी होती है। वृत्त की रेडियस वृत्त के व्यास की एकदम आधी होती है, तो R is equal to D by two, ठीक है। तो ये वृत्त के अंदर बहुत सारी जीवाएं खींची जा सकती है और वृत्त की जो सबसे बड़ी जीवा होती है वही वृत्त का व्यास कहलाती है, जो वृत्त के सेंटर से होकर गुजरती है, और वो वृत्त की सबसे बड़ी जीवा भी होती है। तो इसके दो फॉर्मूला होते हैं, एक तो वृत्त का क्षेत्रफल होता है, एक वृत्त की परिधि होती है। वृत्त का क्षेत्रफल होता है पाई आर स्क्वायर और वृत्त की परिधि होती है टू पाई आर. तो उम्मीद करता हूँ आप अच्छे से समझ पाए होंगे, और वीडियो पसंद आए तो दोस्तों लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें।